गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम पढ़ेंगे पाठ बारह सर्वनाम। इंग्लिश में क्या कहते हैं? प्रोनाउन। तो यहाँ कुछ वाक्य दिए हैं, जैसे मैं आज स्कूल नहीं जा पाऊँगी, तुम मेरी छुट्टी मांग देना प्लीज़। उधर देखो, तुम्हारी सहेली विभा आ रही है, उससे कहो वह तुम्हारा काम अवश्य करेगी, मुझे तो खुद छुट्टी करनी है। तो मैं, तुम मेरी, तुम्हारी, उससे, वह तुम्हारा, मुझे, खुद। तो ये किन के जगह प्रयोग किए गए हैं? संज्ञा के जगह प्रयोग किए गए हैं, संज्ञा शब्दों के जगह प्रयोग किए गए हैं। तो ऐसे शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं, उसे हम सर्वनाम कहते हैं। अब हम पढ़ेंगे सर्वनाम के भेद। तो सर्वनाम के छह भेद होते हैं। पुरुषवाचक सर्वनाम, निश्चयवाचक सर्वनाम, अनिश्चयवाचक सर्वनाम, संबंधवाचक सर्वनाम, प्रश्नवाचक सर्वनाम और निजवाचक सर्वनाम। सबसे पहले हम जानेंगे पुरुषवाचक सर्वनाम के बारे में। ऐसे सर्वनाम शब्द जो बोलने वाले, सुनने वाले और जिसके विषय में बात कही जाए उनके लिए प्रयोग में लाया जाए, उन्हें पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं, हम, तू, तुम, आप, वे आदि। पुरुषवाचक सर्वनाम के तीन उपभेद होते हैं, जिसमें उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम, मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम और अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम होते हैं। उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम क्या है? जिन सर्वनामों का प्रयोग बोलने वाले वक्ता अथवा लिखने वाला लेखक अपने लिए करता है, उन्हें उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे मैं, मैंने, मुझे, हम, हमें, हमने। मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम, जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग सुनने वाले अर्थात श्रोता के लिए किया जाए उसे मध्यम पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे तू, तुम, तुम्हें, तुझे, आप, आप लोग आदि। अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम, जिन सर्वनाम शब्दों का प्रयोग वक्ता अथवा श्रोता किसी अन्य व्यक्ति के लिए करता है उन्हें अन्य पुरुषवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे वह, उसे, उन्हें, उनको, उन्होंने, वे लोग आदि। अब हम पढ़ेंगे निश्चयवाचक सर्वनाम। ऐसे सर्वनाम शब्द जो किसी दूर अथवा पास के निश्चित स्थान, व्यक्ति या वस्तु के लिए प्रयोग किए जाए उन्हें निश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे वह मंदिर है, यह नीलम का बस्ता है। तो इन वाक्यों में वह, यह, ये शब्द निश्चित वस्तु और व्यक्ति के लिए प्रयोग है, इसीलिए ये निश्चयवाचक सर्वनाम शब्द हैं। अब हम पढ़ेंगे अनिश्चयवाचक सर्वनाम शब्द। वे सर्वनाम जो किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु के लिए प्रयुक्त नहीं होते वे अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहलाते। जैसे बाहर कोई आया है, चाय में कुछ गिरा है। इन वाक्यों में कोई कुछ शब्द किसी निश्चित व्यक्ति या वस्तु का ज्ञान नहीं कराते, इसीलिए इन्हें अनिश्चयवाचक सर्वनाम कहते हैं। अब हम पढ़ेंगे संबंधवाचक सर्वनाम। जो सर्वनाम शब्द एक दूसरे के साथ संबंध का ज्ञान कराते हैं उन्हें संबंधवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे जैसा करोगे वैसा भरोगे, जिसकी लाठी उसकी भैंस।
इन वाक्यों में दो दो उपवाक्य हैं, जिनमें क्रमशः जैसा वैसा जिसकी उसकी शब्दों से जोड़ा गया है। और ये क्या है? संबंधवाचक सर्वनाम। अब हम पढ़ेंगे प्रश्नवाचक सर्वनाम। जिन सर्वनाम शब्दों से प्रश्न का बोध होता है, उन्हें प्रश्नवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे, दिल्ली कौन गया है? प्लेट किसने तोड़ी? पुरस्कार किसे मिला? तो कौन किसने किसे? इन वाक्यों में कौन किसने किसे प्रश्नवाचक सर्वनाम है, क्योंकि इन शब्दों के द्वारा वाक्य में प्रश्न पूछे जाते हैं। निजवाचक सर्वनाम, जो सर्वनाम कर्ता के स्वयं के लिए प्रयोग होते हैं, उन्हें निजवाचक सर्वनाम कहते हैं। जैसे, राधिका ने स्वयं पत्र लिखा था, सूरज आप ही आगरा गया था। तो ये सब शब्द क्या है? निजवाचक सर्वनाम, क्योंकि ये स्वयं के लिए प्रयोग किए गए हैं। तो आज आपको इस चैप्टर को अच्छे से रीड करना है और इसके जो अभ्यास प्रश्न है उन्हें आपको फील करना है और ग्रुप में सेंड करना है।